भारत का राश्ट्रेय ध्वज उनके डिजाइन पर आधारित है पेंगली ने सबसे पहले 1921 में उसे महात्मा गांधी के समक्ष प्रस्तु किया था पेंगली वेंगईया का जन्म 2 अगस्त 1876 को आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिली में हुआ था वे अफ्रिका में आंगल बोयर युद्ध के दोरान दक्षण अफ्रिका में ब्रिटिश सेना में थे वहाँ पहली बार महात्मा गांधी से उनकी मुलाकात हुई उस समय आशन दिखाया राष्ट्रिय ध्वज की आवशक्ता अनुभब करते हुए गांधी जी ने पेंगली से नया ध्वज